हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है वर्ल्ड का सबसे तेज चलने वाला ट्रेन कौन सा है? वो है दोस्तों BULLET TRAIN, जो कि जापान में चलता है। तो अभी जो है दोस्तों फिलहाल के दिनों में मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच इंडिया और जापान के कोलेब्रेशन में बनाया जा रहा है इंडिया का पहला BULLET TRAIN कॉरिडोर। इसके बारे में दोस्तों अगर आप लोगों को पता नहीं तो वीडियो में बने रहो, आगे मैं पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ कि FEBRUARY के जो मंथ है दोस्तों उसके अंदर कितना ज़्यादा जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो हुआ है। तो चलो वीडियो में आगे बताते हैं आप लोगों को पूरा डिटेल्स में, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो। तो चलो बताते हैं FEBRUARY MONTH में दोस्तों कितना कंस्ट्रक्शन का काम हुआ है इस BULLET TRAIN कॉरिडोर का, क्योंकि दोस्तों स्टार्ट होता है दोस्तों मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच। जैसे कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों विक्रोली के अंदर जो मुंबई के अंदर है दोस्तों, उसके जो दोस्तों जो अंडरग्राउंड का जो दोस्तों सपोर्ट है वो बनाया जा रहा है। और उसके आगे बढ़ते हुए दोस्तों जब नवी मुंबई के अंदर आ जाएंगे हम लोग, उसके अंदर दोस्तों एक टनल के अंदर से जो है BULLET TRAIN गुजरने वाला है, जो कि बहुत ही खास होने वाला है। और उसके आगे अगर आप लोग जाएंगे जो कि पिलर का जो दोस्तों बनाने का फाउंडेशन है वो बनाया जा रहा है फिलहाल के दिनों में। और ज़्यादातर जो दोस्तों कंस्ट्रक्शन का काम है वो गुजरात के अंदर होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो मुंबई के अंदर मतलब महाराष्ट्र के अंदर जो है एक टनल भी होने वाला है, जो कि टनल तो है ही, और उसके बाद दोस्तों अंडर सी के अंदर से भी जो है ये BULLET TRAIN भी गुजरने वाला है। ज-, इसी तरह से दोस्तों जो वापी का ये BULLET TRAIN का जो स्टेशन है वो दोस्तों बहुत ही अ-, अपने जो आकार लेना है वो स्टार्ट हो चुका है। और अगर ऐसे करते करते दोस्तों जो है देखो महाराष्ट्र के अंदर ज़्यादा स्टेशन नहीं होने वाला, जैसे कि 4 स्टेशन होने वाला है, जैसे कि मुंबई, नवी मुंबई, थाने और वलसाड से लेके दोस्तों आगे तक जो अहमदाबाद के बीच ज़्यादा स्टेशन होने वाला है। टोटल 12 स्टेशन होने वाले है इस BULLET TRAIN कॉरिडोर में। तो दोस्तों ये जो पूरा का पूरा BULLET TRAIN कॉरिडोर टोटल 508 किलोमीटर का, और इसी के अंदर बहुत सारे स्टेशन, जैसे कि आप लोगों को पता ही है नवसारी के अंदर भी स्टेशन आने वाला है और सूरत के अंदर भी और भरूच के अंदर, वडोदरा, बहुत सारे स्टेशन है, जिसके अंदर अगर आप लोग देखेंगे जो अहमदाबाद के जो स्टेशन है वो दोस्तों बहुत ही खास है, बहुत ही खास। अगर आप लोग इस BULLET TRAIN कॉरिडोर से जुड़ा बहुत सारे अपडेट नहीं देखे तो मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, बहुत सारे अपडेट आप लोगों को पता चल जाएगा। और FEBRUARY MONTH के अंदर दोस्तों जो आप लोगों को अभी वीडियो फुटेज में दिख रहा है, बहुत सारे जो गर्डर है उसको लॉन्च कर दिया गया है, पिलर को कनेक्ट करने का भी काम जो हो चुका है। और अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे पिलर को तो जोड़ लिया गया है, उसके साइड में अगर आप लोग देखेंगे गडर के साइड साइड में दोस्तों बैरिकेड भी लगाया गया है। ये बैरिकेड दोस्तों किसी आदमी को गिरने के लिए और कोई हनोनी के लिए दोस्तों नहीं लगाया गया है। यह है दोस्तों साउंड प्रूफिंग जो होता है उसकी वजह से, क्योंकि जब BULLET TRAIN दौड़ेगा दोस्तों 320 किलोमीटर और 250 किलोमीटर के स्पीड से चलेगा ये BULLET TRAIN कॉरिडोर, तब दोस्तों इस पर बहुत ज़्यादा नॉइज़ और साउंड अभी होने वाला है। इसीलिए दोस्तों इसमें साइड में बैरिकेड भी दिखने वाला है, जैसे कि आप लोग पिलर का जो हिस्सा देख रहे हैं, ये बैरिकेड का जो हिस्सा दिख रहे हैं इसी, इसी के अंदर दोस्तों इसीलिए लगाया गया है। बहुत सारे नॉइज़ होने वाला है, क्योंकि BULLET TRAIN जो है दोस्तों वर्ल्ड का सबसे तेज़ चलने वाला ट्रेनों में से एक है, क्योंकि इसका जो मैक्सिमम स्पीड है दोस्तों लगभग 320 किलोमीटर पर आवर है। लेकिन दोस्तों इसका जो ऑपरेशनल होगा जितना पता है दोस्तों 250 होने वाला है। और ये देख सकते हैं सूरत का स्टेशन दोस्तों बहुत ही ह्यूज स्टेशन है, सभी जितने भी स्टेशन है। और ये आप लोग देख सकते हैं तापी रिवर के ऊपर जो कनेक्ट करने का काम है पिलरों का, वो नहीं हुआ है। और ये नर्मदा रिवर के ऊपर ये भी नहीं हुआ है दोस्तों, क्योंकि देखो नदी के ऊपर बनाना इतना आसान बात नहीं है। कभी बरसात होता है, पानी का आकार बढ़ता रहता है। तो दोस्तों इसी तरह से नदी के ऊपर जो काम है थोड़ा सा डिले चल रहा है। ये देख सकते हैं आप लोग, भरूच का जो बुलेट ट्रेन स्टेशन है उसका भी जो फाउंडेशन है वो तो बन चुका है। इसके बाद जो दोस्तों इसके मंजिल है वो बनाया जा रहा है। इसी तरह से बहुत सारे वायडक्ट अभी बनाया जा रहा है, बहुत सारे पिलर को भी बनाया जा रहा है और कनेक्शन का करने का भी जो काम है वो चला। और ये देख सकते हो भरूच का जो कास्टिंग यार्ड है वो भी बहुत ह्यूज है, बहुत ह्यूज। ये जो बुलेट ट्रेन पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है दोस्तों, ये इंडिया को आगे आने वाले दिनों में दोस्तों बहुत तरक्की में ले जाने वाला है। क्योंकि दोस्तों Gujarat से लेके एकदम मुंबई तक, एकदम अहमदाबाद से मुंबई तक मात्र दो घंटे में हम लोग जा सकते हैं, जो कि फ़िलहाल के दिनों में चौदह से पंद्रह घंटों में है। और अगर ट्रेन लेट रहे तो उसके बाद ही तो अलग है। इसी तरह अगर आप लोग बदोदरा के अंदर हम लोग आ चुके हैं, इसके अंदर आप लोग देख सकते हो पूरी तरह से जितने भी पिलर है दोस्तों उसके कनेक्शन करने का काम पूरी तरह से हो चुका है और पूरी तरह से जिसने बैरिकेड है वो भी लगाया गया है। और अगर आप लोग ध्यान से देख रहे होंगे दोस्तों, जो मतलब ट्रैक लगाने का जो फाउंडेशन है वो भी कहीं कहीं जगह में कर दिया गया है। ट्रैक नहीं लगाया गया है, लेकिन वो आने वाले आगे में लगाए जाएंगे। वो तो दोस्तों बहुत ही मतलब कम काम है, उसके पहले जो अभी काम किया जा रहा है कंस्ट्रक्शन का काम, ये बहुत ही ह्यूज है। इसीलिए अभी पूरी तरह से बहुत ही तेज़ी से जो है अब फिलहाल के दिनों में काम चल रहा है ये बुलेट ट्रेन कॉरिडोर का पूरी तरीके से। और ये आप लोग देख सकते हैं आनंद का स्टेशन जो कि Gujarat के अंदर है, बहुत ही ह्यूज है, बहुत ही ह्यूज। अगर आप लोग सामने से देखेंगे दोस्तों, ये जितने भी कंस्ट्रक्शन करने का काम है सामने से अगर आप लोग देखेंगे कभी भी तो दोस्तों बहुत ही आप लोगों को बड़ा दिखने वाला है। जैसे कि आप लोग वीडियो के अंदर छोटे से पार्ट में आप लोग देख ले रहे हो, लेकिन इतना छोटा है नहीं। और बहुत जगह में जगह में दोस्तों कास्टिंग यार्ड बनाया गया है, जहाँ पर पिलर का बनाने का काम होता है, कास्टिंग यार्ड गडर का बनाने का काम होता है, तो बहुत सारे मशीनरी का काम होता है। तो बहुत सारी जगह में जो है बुलेट ट्रेन कॉरिडोर जो है इंडियन रेलवे को भी क्रॉस करता है, वो जो जगह है बहुत ही खास दिखता है दोस्तों। इसी तरह से ये आप लोग देख सकते हैं अहमदाबाद का जो बुलेट ट्रेन स्टेशन है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हो चुका है, ये आप लोग देख सकते हैं। और साबरमती का जो बुलेट ट्रेन स्टेशन दोस्तों वो तो बन के तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से इंडियन इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, इंडियन रेलवे से रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल पर आता रहता है। तो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक।